पार्टी एक सोच है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं चुनाव 2014 महासमर। मैं हूँ आपके साथ अनीता उपाध्याय और इस चुनावी महासमर में आज बात लोकतंत्र के सबसे बड़े पर्व की। जी हां, सातवें चरण का चुनाव, नौ राज्यों की नवासी सीटों पर सुबह से ही वोटिंग की जा रही है। लोग घरों से निकल रहे हैं, लंबी लंबी कतारों में खड़े होकर अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर रहे हैं। कई दिग्गजों की किस्मत आज दांव पर लगी हुई है। कई दिग्गजों की किस्मत आज ईवीएम मशीन में बंद हो जाएँगी। आठ बड़ी लड़ाइयाँ, लड़ाई है इस बार और आठ बड़े चेहरे ऐसे हैं जिनकी किस्मत इस वक्त दांव पर लगी हुई है। तो हम दिखाएँगे आपको वो मुख्य सीटें और वो दिग्गज जिनकी साख इस बार दांव पर लगी हुई है। लखनऊ की सीट की बात करें, राजनाथ सिंह BJP अध्यक्ष यहाँ से मैदान में है और उनका मुकाबला Congress की तरफ से रीता बहुगुणा जोशी से है। तो ये लखनऊ की वो सीट जो कि अहम है इस बार। वहीं धौरहरा सीट की बात करें तो रेखा वर्मा भाजपा की तरफ से, जितिन प्रसाद यहाँ Congress की तरफ से मैदान में हैं। तो ऐसी आठ बड़ी लड़ाइयाँ हैं इस बार। वहीं मधेपुरा की बात करें तो शरद यादव जेडीयू की तरफ से मैदान में हैं, जेडीयू अध्यक्ष भी हैं। पप्पू यादव जो कि राजद की तरफ से सीधा मुकाबला शरद यादव से यहाँ पर मैदान में है मधेपुरा सीट से। वहीं रायबरेली की बात करें तो भाजपा की तरफ से अजय अग्रवाल यहाँ मैदान में हैं और सोनिया Gandhi, जिसे Congress की परंपरागत सीट रायबरेली कहा जा सकता है, एक बार फिर से मैदान में है। वहीं झांसी सीट से उमा भारती भाजपा की तरफ से हैं, Congress की तरफ से प्रदीप जैन यहाँ पर उम्मीदवार हैं। तो कड़ा मुकाबला दिखाई दे रहा है, काफी दिलचस्प मुकाबला है। गुरदासपुर से हैं विनोद खन्ना, एक अभिनेता हैं जो कि भाजपा के टिकट से यहां मैदान में हैं। वहीं अमृतसर से अरुण जेटली और Congress की तरफ से कैप्टन अमरिंदर सिंह जो कि पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं पंजाब के। श्रीनगर से फारूक अब्दुल्ला, तारिक हमीद पीडीपी से हैं। यहां पर भी टक्कर काफी कड़ी है, दिलचस्प मुकाबला श्रीनगर सीट से भी है। दरभंगा कीर्ति झा आजाद BJP की तरफ से मैदान में हैं जो कि पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं। अली अशरफ फातमी राजद से हैं जो कि उन्हें मुकाबला दे रहे हैं दरभंगा सीट से।
गांधीनगर सीट से BJP के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी हैं, किरीट भाई पटेल मैदान में हैं Congress की तरफ से। इस सीट के लिए भी काफी जद्दोजहद भाजपा में हुई है, भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं। वहीं वडोदरा सीट की बात करें, नरेंद्र मोदी BJP के पीएम कैंडिडेट और मधुसूदन मिस्त्री Congress की तरफ से यहां मैदान में हैं। यहां पर भी दिलचस्प मुकाबला दोनों के बीच है। कानपुर सीट मुरली मनोहर जोशी भाजपा की तरफ से, श्री प्रकाश जायसवाल Congress की तरफ से वरिष्ठ नेता हैं मुरली मनोहर जोशी जो कि सीट से मैदान में हैं। तो ये वो चेहरे हैं, ये वो सीट है जो कि इस चरण में मुख्य है और इस चरण में इन दिग्गजों की साख दांव पर लगी हुई है, जो कि आज क्या किस्मत इनके रंग लाती है, ये ईवीएम मशीन में बंद हो जाएगी और 16 मई के बाद ही ये पता चल पाएगा कि किसकी झोली में जीत आई है और किसकी झोली में हार। ये मुख्य चेहरे हमने आप सभी को बताए हैं। कुछ खास मेहमान हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं जिनसे हम चर्चा करेंगे कि किस तरह के राजनीतिक समीकरण और, और किस तरह की तस्वीर इन मुख्य सीटों पर हमारे तमाम जो मेहमान इस वक्त यहाँ मौजूद हैं वो देख रहे हैं। Congress प्रवक्ता राजीव त्यागी जी हमारे साथ मौजूद हैं, सर स्वागत आपका। राजनीतिक विश्लेषक डॉक्टर कुमार रामकृष्ण हमारे साथ हैं, आपका भी सर स्वागत। और दैनिक जागरण के वरिष्ठ पत्रकार ओम वर्मा जी हमारे साथ हैं, सर आपका भी स्वागत। सबसे पहले आपके पास आना चाहेंगे डॉक्टर कुमार रामकृष्णा जी, आप किस तरह की तस्वीर देख रहे हैं? हम वडोदरा की बात कर लेते हैं जहां नरेंद्र मोदी का मुकाबला मधुसूदन मिस्त्री से है, यहां पर आप किस तरह के राजनीतिक समीकरण और कैसी तस्वीर देख रहे हैं?
नहीं नहीं, कुछ कंस्टिट्यूएंसी का देखिए, जैसे वडोदरा हो गया, रायबरेली हो गया, इन सब में हमको लगता है कि बहुत ज़्यादा कुछ दिलचस्प मुकाबला नहीं होने वाला। रायबरेली से हमको लगता है कि सोनिया Gandhi को भी कोई नहीं हरा सकता है, और वडोदरा में अगर आप देखेंगे तो हमको लग रहा है कि वहाँ पे भी नरेंद्र मोदी जो है वो निकल रहा है वहाँ पे। लेकिन जो दिलचस्प मुकाबला है, आप बोल सकती हैं कि दूसरे कंस्टिट्यूएंसी में बहुत ज़्यादा है, खास करके हम बोलेंगे आपसे कानपुर, मधेपुरा और लखनऊ, ये दो तीन कंस्टिट्यूएंसी ऐसा है कि जहाँ पे आपको ज़्यादा दिलचस्प मुकाबला देखने के लिए मिल सकता है।
जी।
बाकी हमको नहीं लगता है कि रायबरेली और वडोदरा में वैसा कुछ खास वैसा दिलचस्प, क्योंकि हमको लग रहा है कि यहाँ पे इन दोनों जगह पे रायबरेली में भी और वडोदरा में भी वहाँ पे भी नरेंद्र मोदी नहीं हारने जा रहे हैं, बस मार्जिन का क्या फर्क रहता है वो वो देखा जाएगा।
जी।
और रायबरेली में भी हमको लगता है कमोबेश वही स्थिति सोनिया Gandhi का है, वो कितना वोट से जीतती हैं ये बस देखने की बात है वहाँ पे।
मधुसूदन मिस्त्री को एक विश्वास के साथ Congress ने यहाँ पर भेजा है, यहाँ से खड़ा किया है, तो क्या मधुसूदन मिस्त्री या एक मजबूत कैंडिडेट कैंडिडेट के तौर पर आपको दिखाई नहीं दे रहे यहाँ से?
नहीं नहीं, वहाँ तो Congress के कैंडिडेट को बदला भी गया। पहले जो कैंडिडेट थे उनको Congress पार्टी हटा के बाद मधुसूदन मिस्त्री को भी भेजा, लेकिन मधुसूदन मिस्त्री हमको नहीं लगता है कि उतना वो करने की स्थिति में है, उतना वो नहीं कर पाएंगे वो।
और ठीक है, Congress कोई भी पार्टी चाहता है कि मेरा कैंडिडेट मजबूत से मजबूत हो।
जी।
Congress के लिए Madhusudan Mistry one of the best option थे वडोदरा के लिए, इसलिए वहां से Congress पार्टी खड़ा किया है।
हम्म।
लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मधुसूदन मिस्त्री गए हैं तो वहां पे कोई बहुत ज्यादा कोई जो है नरेंद्र मोदी के Against जो है वोट ला पाएंगे, हमको ऐसा नहीं लग रहा है।
जी, चलिए Congress की तरफ से राजीव त्यागी जी हमारे साथ हैं। राजीव जी क्या कहेंगे आप?
देखिए, आप अगर बड़ोदरा के बारे में पूछना चाहते हैं मुझसे तो पूरे गुजरात में पिछली बार 26 में से 11 सीट Congress पार्टी को मिली थी और 15 सीट भारतीय जनता पार्टी को मिली थी।
जी,
और 2004 से लेकर के 2009 और 2014 तीन चुनाव के बारे में विशेष रूप से मैं आपको बता देता हूं। इन तीनों चुनावों में हमने निश्चित रूप से मीडिया में और सब जगह चैनल्स पे देखा कि Congress पार्टी हार रही है, Congress पार्टी सरकार नहीं बना पाएगी। फील गुड और India शाइनिंग 2004 में हमने देखा था, हमने सरकार बनाई। 2009 में कैंटीन इनकम्बेंसी हुई Congress पार्टी की तो हमने सरकार बनाई। 2014 में यही सिर्फ कमोबेश वही स्थिति मीडिया में हम दोबारा तिबारा देख रहे हैं। हमारा मानना यह है कि गुजरात में निश्चित रूप से हम अपनी टैली में सुधार करेंगे। 11 सीट पिछली बार आई थी, इससे ज़्यादा सीट हमारी इस बार गुजरात से आ रही है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। मेरे सूत्रों ने मुझे जो जानकारी दी है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ आपको। रही बात वडोदरा में, वडोदरा में जो
लेकिन राजीव जी, राजीव जी कहीं कहीं लड़ाई में आप दिखाई क्यों नहीं दे रहे?
देखिए, ऐसे ना लड़ाई में आ, आपको ऐसा लगता है तो मैं इसमें कहीं कुछ नहीं कर सकता। Congress पार्टी का विगत निन्यानवे से लेकर के 2004 और 2004 के बाद 2009 में अगर आप वोटिंग देखिए सुनिए, आप, आपका जवाब दे दूं, आपका जवाब दे दूं लास्ट।
चलिए राजीव जी आपको रोकना चाहूंगी। शकील अहमद इस वक्त कुछ कह रहे हैं, शकील अहमद इस वक्त क्या कुछ कह रहे हैं सुन लेते हैं।
उनकी जो चुप्पी है ये इंसान को बहरा कर सकती है। हर मामले पर नरेंद्र मोदी रिएक्ट करते हैं, अच्छा खराब बोलते हैं, और इस मामले पे आज छह सात दिन हो गए और नरेंद्र मोदी जी बिल्कुल खामोश है। तो नरेंद्र मोदी जी भी दलितों के अपमान जो बाबा रामदेव ने किया उसको जस्टिफाई कर रहे हैं या उसको टैसिट सपोर्ट कर रहे हैं चुपचाप। एक दूसरा मामला है, कल नरेंद्र मोदी जी हिमाचल गए थे और एक सभा में शहीद विक्रम बात्रा ने जो के संदर्भ से ये दिल मांगे मोर की बात की गई थी, कोई भी एक तो शहीदों के नाम पर वोट मांगना जैसे भारतीय जनता पार्टी ने कारगिल की लड़ाई लड़ी हो, लेकिन उस पर भी हम लोगों को वो आपत्ति नहीं है। जो ये है कि शहीद विक्रम बात्रा के माता और पिता दोनों ने उस मामले का राजनीतिकरण करने पर आपत्ति जताई और उनकी आपत्ति जताने के उनके आपत्ति जताने के बाद भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता का ये कहना कि इस स्लोगन पे बत्रा परिवार का कॉपीराइट नहीं है, ये शहीद के परिवार का और शहीदों का अपमान है, और जिसमें नरेंद्र मोदी जी और उनकी पार्टी के लोग लगे हुए हैं। और।
तो Congress की तरफ से शकील अहमद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए और ये कहा कि हिमाचल में एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए शहीद विक्रम बात्रा का जिक्र करते हुए वोट मांगने की कोशिश वहां की जनता से नरेंद्र मोदी ने की है। हालांकि ये जरूर कहा कि उन्हें आपत्ति इस बात की नहीं है, लेकिन शहीद के माता-पिता ने इस मुद्दे का राजनीतिकरण करने पर आपत्ति जताई है और ऐसा नहीं किया जाना चाहिए था मोदी की तरफ से। और अब इस मसले पर चुप क्यों है नरेंद्र मोदी? हमारे तरफ, हमारे साथ Congress की तरफ से ही विक्रम, माफ कीजिएगा, राजीव त्यागी जी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। राजीव, राजीव जी, आप इस बात पर क्या कहना चाहेंगे? क्या आपत्ति, क्या कोई आपत्ति होनी चाहिए इस बात पर कि भाई उन्होंने विक्रम बात्रा के नाम पर वोट मांगने की अपील की है?
देखिए, हिमाचल के परिप्रेक्ष्य में, जी जी मैं बता रहा हूँ, जिस टाइम हिमाचल में शहादत हुई थी हिमाचल के सपूत की और Bharat के सपूत की विक्रम जी की, तो उस टाइम नरेंद्र मोदी जी हिमाचल के इंचार्ज थे भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। उन्होंने ये जहमत नहीं उठाई थी कि एक शहीद के घर जाते और संतावना के दो शब्द कहते या उनको सलाम करके आते या उनको नमन करके आते, ये उन्होंने नहीं किया। अब वो किस बिना पे उनसे बात करना चाहते हैं, किस बिना पे उनके स्लोगन को कैरी करना चाहते हैं? तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी, देखिए भारतीय जनता पार्टी की विशेषता यह है कि भारतीय जनता पार्टी में कहीं कोई शहीद नहीं हुआ। जब से भारतीय जनता पार्टी का गठन हुआ, जनसंघ का गठन हुआ, राष्ट्रीय स्वयंसेवक का गठन का गठन हुआ, तब से लेके आज तक शहादत का उनका कोई इतिहास ही नहीं है। तो दूसरों की शहादत को चोरी करना, उस शहादत पे राजनीति करना भारतीय जनता पार्टी का शक्ल बन गया है, नंबर एक। और मैं तो ये कहना चाहूंगा कि अहमी वहमी मचाए शोर और जनता हो गई अब इनसे बोर, इसमें कहीं कोई दोराय नहीं।
जी।
भारतीय जनता पार्टी की राजनीति को इस चुनाव में अगर देखा जाए तो उनको दो शब्दों में डिफाइन किया सकता है, अहम और वहम।
जी।
भारतीय जनता पार्टी के नेता अहम का शिकार हैं और अहम की वजह से उन्हें वहम हो रहा है कि कहीं ना कहीं वो सरकार बनाने जा रहे हैं, जो कि उनके लिए द्विस्वप्न 16 मई को साबित हो जाएगा।
हम्म। हम्म। जी, चलिए वापस लौटते हैं। हम बात कर रहे थे गुजरात की वडोदरा सीट, जहां से मोदी हैं उम्मीदवार और मधुसूदन मिस्त्री वहां से हैं। हम आपके पास आना चाहेंगे डॉक्टर कुमार, और आपसे ये जानना चाहेंगे, क्या आपको ये लगता है कि दोनों का जो मुकाबला है, मोदी और मधुसूदन मिस्त्री, कांटे के टक्कर का मुकाबला आपको नजर आ रहा है?
नहीं,
क्या रेस में मधुसूदन मिस्त्री भी नजर आ रहे हैं आपको?
नहीं, कांटे का टक्कर बिल्कुल नहीं है, वन साइडेड मुकाबला है। और मधुसूदन मिस्त्री जो है कितना वोट ला पाते हैं, बस ये कहने की बातें रहे। बताया नहीं आपको दोनों कंस्टिट्यूएंसी के लिए, वडोदरा को भी और रायबरेली को भी। बाद में आप रायबरेली पे डिस्कस करेंगे, इससे पहले ही बता दें कि रायबरेली में भी सोनिया Gandhi को हराना नामुमकिन है और बड़ोदरा से भी हराना नामुमकिन है। जैसा कि कुछ देर पहले राजीव जी बता रहे थे कि देखिए गुजरात में एक ट्रेंड रहा पिछली बार से कि विधानसभा का जब जब इलेक्शन हुआ है, लेकिन Congress का बेहतर परफॉर्मेंस होते आया अब तक। देखिए 2004 का विधानसभा का इलेक्शन हुआ और लगभग जो ग्यारह बारह सीटें Congress जीत गई थी, जस्ट उल्टा।
जी।
2009 में भी हुआ। लेकिन इस बार एक थोड़ा सा हमको लगता है कि राजीव जी को सोचना पड़ेगा कि इस बार गुजरात से खुद नरेंद्र मोदी कैंडिडेट हैं, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट हैं, तो इसके कारण जो है एक गुजराती होने के नाते वहाँ गुजरात के लोगों का जो सेंटीमेंट है वो कहीं ना कहीं इस बार नरेंद्र मोदी से ज्यादा है।
हम्म।
तो हमको लगता है कि पहले वाला परफॉर्मेंस शायद अगर Congress दोहरा ले तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन हमको लगता है कि इसमें थोड़ा सा हमको दिक्कत नजर आ रहा है कि पहले का जो परफॉर्मेंस Congress का रहा है, सिर्फ इसलिए कि नरेंद्र मोदी वहां से लोकल हैं और गुजराती के नाम पे उनको बहुत ज्यादा सपोर्ट हमको लग रहा है कि वहां से गुजरात से उनको मिल
जी।
एक चीज मैं कहना चाहूंगा इसमें, बड़ोदरा की सीट पे विशेष रूप से कहना चाहूंगा, मधुसूदन मिस्त्री साहब जो है हमारे Congress पार्टी के, अखिल भारतीय Congress पार्टी के महासचिव भी हैं और उनमें असीम संगठन की संभावनाएं हैं।
सकता है।
असीम संगठन की संभावना मैंने शब्द इस्तेमाल किया, और वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को भी जानते हैं और भारतीय जनता पार्टी को जानते हैं वो किस तरह से कार्य करती है। तो कांटा ही कांटे से निकलता है, इसमें कहीं को दोहराई नहीं, वो जानते हैं किस तरह से स्ट्रेटजी अपनी चलानी है। रही बात दूसरी, अगर आप मुझसे पूछेंगे पूरे 89 सीट्स पे या पूरा जो सिनेरियो बनता आ रहा है, वो सिनेरियो निश्चित रूप से Congress पार्टी के पक्ष में मुझे इसलिए होता दिख रहा है क्योंकि अगर आप गुजरात के गौरव की बात करेंगे तो जहां जहां हमारे फिर उत्तर प्रदेश के लोग बाग उत्तर प्रदेश की गौरव की बात करेंगे, थर्ड फ्रंट के लीडर जो प्रधानमंत्री पद के दावेदार हैं फिर वो अपने प्रदेश की गौरव की बात करेंगे, तो क्यों नहीं नीतीश कुमार, क्यों नहीं मुलायम सिंह यादव जो थर्ड फ्रंट के नेता हैं जो, और ममता बनर्जी फिर अपने गौरव की बात करेंगे।
जी।
तो बात होनी चाहिए देश के गौरव की बात होनी चाहिए। इस तरह से ये उलझा देना, जैसे कि अभी नरेंद्र मोदी साहब ने अभी चार दिन पहले गुजरात में कैट दिया कि साहब गुजरात के गौरव की बात है, फिर तो उत्तर प्रदेश के लोग भी प्रश्न पूछेंगे उनसे क्या उत्तर प्रदेश का गौरव खत्म कर देंगे वो। तो ये जो नॉनसेंस भारतीय जनता पार्टी करती है तो उससे निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को ही नुकसान होने जा रहा है।
चलिए ओम जी, चलिए। हम्म।
क्योंकि देखिए ऐसा ना बहुत ज्यादा सियानापन करने से निश्चित रूप से उसी व्यक्ति को नुकसान होता है जो ये सोचता है कि दूसरा व्यक्ति मूर्ख है, और वही भारतीय जनता पार्टी की स्थिति, वही मोदी जी की स्थिति है।
जी चलिए ओम जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी। जैसे कि थोड़ी देर पहले डॉक्टर कुमार का ये कहना है कि वन साइडेड मुकाबला वडोदरा सीट से दिखाई दे रहा है, क्या आप सहमत हैं इस बात से?
बिल्कुल, वहाँ बड़ोदरा में बिल्कुल क्लियर स्थिति है। वहाँ पे नरेंद्र मोदी से हालांकि Congress ने काफ़ी कोशिश की है वो मिस्त्री को उतार करके वहाँ से कि वो वोटों का ध्रुवीकरण अपनी तरफ कर सकें, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वहाँ से नरेंद्र मोदी को कोई दिक्कत होनी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं होगी।
जी उमेश जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी, सामाजिक कार्यकर्ता हैं हमारे साथ। आपसे ये कहना चाहूंगी, सवाल ये आपसे, आप किस तरह की स्थिति वहां पर देख रहे हैं और कौन सा कैंडिडेट आपको वडोदरा सीट में अधिक बेहतर वहां की जनता के लिए नजर आ रहा है?
देखिए, पूरे देश में और वडोदरा की मैं स्पेशल बात करूं तो नरेंद्र मोदी वहां के सीएम रहे हैं, सीएम हैं इस समय, तो उनकी सीट तो पक्की है क्योंकि होम टाउन एरिया है उनका अपना और वहां से वो सारा राजनीति करते हैं, तो उनका तो सीट पक्की है।
जी। हम्म।
और वाराणसी से भी वो जीत जाएंगे, वहां से भी कोई नुकसान, कैंडिडेट इतना अच्छा नहीं है तो दोनों तरफ से वो जीतेंगे इस बार।
जी।
और नरेंद्र मोदी जी, मैं तो उन्हें अभी से ही जो है बधाई देना चाहता हूँ कि वो पीएम पद के लिए अपना प्रिपरेशन कर ले।
जी चलिए आगे बढ़ते हैं और Gandhi परिवार की परंपरागत सीट रायबरेली की बात कर लेते हैं, जहां से सोनिया Gandhi हैं इस बार फिर मैदान में और भाजपा की तरफ से अजय अग्रवाल यहां पर मैदान में हैं। डॉक्टर कुमार, आपके पास आना चाहूंगी, क्या आपको लगता है कांटे की टक्कर यहां पर दे पा रहे हैं सोनिया Gandhi को अजय अग्रवाल?
देखिए, कांटे की टक्कर तो तब होती है अगर समाजवादी पार्टी वहां से कैंडिडेट उतारा होता। अगर अजय अग्रवाल ठीक हैं, वहां से कैंडिडेट हैं, सब कुछ है, लेकिन हमको नहीं लग रहा है कि अजय अग्रवाल कहीं से भी सोनिया Gandhi को हराने की स्थिति में है।
हम्म।
लेकिन दूसरी तरफ ये देखिए कि प्रियंका Gandhi भी पिछला छह सात दिन से लगातार जो है काफी समय दिए है रायबरेली में और अमेठी में।
हम्म।
हमको लगता है कि इसके पिछला इलेक्शन तक जो है शायद इतना समय वो कभी वहां पे उतना ही, चलिए कोई बात नहीं, बताने को उतना ही समय दे दी, तो अभी काफी मेहनत कर रही है।
ये उतना ही समय दिया, उतना ही समय दे रही, वो तो
हम्म।
और दूसरा क्या है कि देखिए, सोनिया Gandhi से एक पर्सनल लगाव है, आज से नहीं है, वहां से फिरोज Gandhi हम दो बार इलेक्ट हुए हैं, फिर आप देखेंगे कि इंदिरा Gandhi इलेक्ट हुई हैं, तो ये एक लगातार जो है चलते रहा।
जी।
बीच में सिर्फ एक राज नारायण जो है 1977 में जो हराने में एक सक्षम है, तो इमरजेंसी का एक लहर था, अदरवाइज वो सीट लगातार जो है, अगर रायबरेली भी Congress हार जाए तो फिर उसके पास बचेगा क्या? फिर तो ये तो कहने वाली बातें होगी कि इसलिए हम बता रहे हैं कि रायबरेली से Congress नहीं हारने जा रहा है, किसी भी कीमत पर नहीं हारेगा। हाँ, आपको ये देखना है कि मार्जिन पहले से कम हो रहा है या ज्यादा हो रहा है। दूसरा आपको आज ये देखना है कि पिछला इलेक्शन में यहाँ पे 48% पोलिंग हुआ था, आज हमको ये देखना है कि आज शाम तक रायबरेली में कितना परसेंट पोल हो रहा है, ज्यादा हो रहा है 48% से या कम हो रहा है। ये देखने के बाद और आप थोड़ा बेहतर एनालिसिस कर सकते हैं। आप
राजीव जी, आपके पास आना चाहूंगी और आपसे ये सवाल, क्या किसी पॉलिसी के तहत सोनिया Gandhi के खिलाफ, चाहे हम समाजवादी पार्टी की बात करें, किसी मजबूत कैंडिडेट को नहीं उतारा गया है, और अन्य पार्टियों की बात करें तो भी किसी एक बड़े चेहरे को सोनिया Gandhi के खिलाफ नहीं उतारा गया है?
देखिए, तो पार्टियों की अपनी व्यक्तिगत नीतियां हैं, उनका कार्यक्रम है कि वो किस तरह से करते हैं, किसको उतारते, किसको नहीं उतारते, इस बारे में मैं कुछ नहीं कह पाऊंगा। हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया Gandhi और वहां से लड़ रही हैं और चुनाव जीतती आ रही है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं। तो समाजवादी पार्टी ने क्यों कैंडिडेट नहीं उतारा, ये तो समाजवादी पार्टी के नेता ही बता पाएंगे।
जी चलिए, आपको क्या लगता है डॉक्टर कुमार?
देखिए, समाजवादी पार्टी जो है, जब उनकी मुलायम सिंह यादव की बहू जब डिम्पल इलेक्शन लड़ी थी कन्नौज से पिछला बार, तो आपको याद होगा Congress पार्टी भी जो है वहां से कैंडिडेट नहीं उतारी थी और BJP भी हालांकि नहीं उतारी।
हम्म।
BJP का जो नॉमिनेशन था लास्ट मिनट पे किसी तरीके से कैंसिल हो गया।
हम्म।
और वो हमको लगता है कि इंडिपेंडेंट India की फर्स्ट ऐसी कैंडिडेट थी जो कि ऐसे ही जीत गई बिना कोई इलेक्शन।
नहीं, पर राज बब्बर जी ने डिम्पल जी को हराया भी था।
हाँ, पहले हरा था, लेकिन कन्नौज से हराया था, लेकिन लास्ट टाइम जो इलेक्ट हुई है तो ऐसे ही इलेक्ट हो गई।
हराया भी था।
तो वहां पे जो है Congress भी कैंडिडेट नहीं उतारी थी। तो Politics में अब देखिएगा कि आपस में अंदर ही अंदर क्या होता है नहीं होता है हमको आपको नहीं पता चलेगा। प्लस मुलायम सिंह यादव जो है पहले भी खड़ा नहीं किए हैं, पिछले इलेक्शन में भी उठाकर रिकॉर्ड देख लीजिए, तो वो पहले भी अमेठी और रायबरेली से उनका कैंडिडेट नहीं उतरा है।
जी।
तो हमको लगता है कि डिम्पल को जिस ढंग से Congress भी अपना कैंडिडेट नहीं उतारी थी कन्नौज से, तो उसके एवज में जो है मुलायम सिंह यादव भी डिसाइड कर लिए कि हम भी जो है सोनिया Gandhi और राहुल Gandhi के Against में जो कैंडिडेट नहीं उतारेंगे।
हम्म।
जी ओम जी आपके पास मैं आना चाहूँगी। आपको क्या लगता है अजय अग्रवाल के जगह कोई और अगर कैंडिडेट होता तो शायद वो मजबूती से टक्कर दे पाता सोनिया Gandhi को?
बिल्कुल, अजय अग्रवाल के बजाय अगर कोई और होता तो वो उसके लिए फिर सोनिया Gandhi के लिए फिर वहाँ पे बहुत दिक्कत होने वाली थी। इससे पहले भी अभी बात हो रही थी, हमने कही हमने कही थी ये बात कि जैसे कि अभी BJP की तरफ से उमा भारती का नाम आ रहा था, उसमें आ रहा था कि अगर उमा भारती वहाँ से लड़ें, जैसा कि उसमें भी उन्होंने किया था, आपको राहुल Gandhi के खिलाफ भी जो उन्होंने उतारा BJP कैंडिडेट, उसी तरीके से वहाँ की भी योजना थी, वहाँ की भी योजना BJP बना रही थी, BJP के तरफ से ही ये मांग उठ रही थी कि वहाँ से मजबूत कैंडिडेट दिया जाए, लेकिन उमा भारती पर सहमति नहीं बनी और किसी कारण से उमा भारती वहाँ से नहीं हुई खड़ी।
जी। जी। हम्म।
इस वजह से मुझे लग रहा है कि वो सीट एक तरीके से
हम्म।
मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा
उनके लिए क्लियर हो जाएगा। एक चीज एक चीज और मैं कहना चाहूँगा कि जो अभी बता भी रहे थे कि वहाँ से प्रियंका Gandhi बार बार वहाँ पे कंपेनिंग कर रही हैं, अजय अग्रवाल को भी उतारा गया है, तो अजय अग्रवाल वहाँ पे ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हल्के कैंडिडेट हैं।
जी।
वहाँ के ध्रुवीकरण को देखते हुए, वहाँ से जनता के बीच जिनकी पैठ है उनके हिसाब से देखते हुए उनकी मजबूत उनकी स्थिति कोई बहुत ख़राब नहीं कह सकते। ये है कि अब किस तरीके से वहाँ पे वोटों का परसेंटेज किस हिसाब से होता है। अगर वोट परसेंटेज अगर ज़्यादा हुआ तो सोनिया Gandhi के लिए फिर दिक्कत वाली बात हो सकती है। और एक वजह Congress में ये भी है, अंदर अंदर ये बात है, तभी प्रियंका Gandhi ने वहाँ पे धुआंधार कंपेनिंग शुरू की है और नरेंद्र मोदी पर हमला शुरू किया है।
जी। राजीव जी आप कुछ?
नहीं, दो हज़ार कैंपेनिंग करना और नरेंद्र मोदी पर हमला करना है दोनों अलग अलग बात है। प्रियंका जी हमेशा ही उस चुनाव को संभालती आई है। रायबरेली अमेठी में 2004 में भी 2009 में भी 2014 में अपना कार्य कर रही हैं, इसमें कहीं को दो राय नहीं। रही बात इसकी कि वहाँ कोई बेहतर कैंडिडेट था तो उमा भारती जी का नाम लिया ओम जी ने। मेरे को जो जानकारी है, मीडिया में जो जानकारी आई थी, उमा उमा भारती जी को निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी लड़ाना चाहती थी, लेकिन उमा भारती ने खुद ही विड्रॉ किया। खुद ही वो इतना डर गई, इतना सहम गई कि मैं वहाँ लड़के क्या करूँगी, इसलिए उन्होंने झांसी से लड़ने की अपनी प्रेफरेंस रखी बनिस्बत रायबरेली के।
हम्म।
देखिए वो ऐसा ना, झूठ का गुब्बारा फुलाना भारतीय जनता पार्टी के लोगों को बहुत अच्छी तरह से आता है और फुलाते हैं झूठ का गुब्बारा। तो उमा भारती देखिए बयान में देखिए, बयान में वो ऐसे दिखाएँगे जैसे वो रानी लक्ष्मीबाई वही है, लेकिन असली जिंदगी में कहीं ना कहीं वो दिखता है कि शायद उन्होंने घोड़े की सवारी भी नहीं की होगी कभी भी।
जी।
तो ये ये जो दोगला चरित्र है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का, वो परिलक्षित उनके बयानों में और उनके कार्यकलापों में दोनों में होता है।
जी।
सीटों को लेके उनके लिए अलग अलग स्थितियाँ हैं, उसको हम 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 उसको ऐसे ऐसे उसको उसको ऐसे रिप्रेजेंट नहीं कर सकते कि उन्होंने ये कर दिया, डर गई।
नहीं ओम जी, उनसे कहा गया था, उन्होंने मना किया मैं रायबरेली नहीं लड़ूँगी, उन्होंने खुद मना किया।
तो ये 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 देखिए, ये ये Congress का ये तो है, Congress का तो ये कह सकते हैं,
तो और क्या, और क्या है ये, और क्या प्रजातंत्र में सबको देखिए, देखिए ऐसा ऐसा नहीं ओम जी, देखिए ऐसा है, अगर वो, अगर वो बहादुर नेता होती, पार्टी के डिसीजन के साथ खड़ी होती, अनुशासित नेता होती तो पार्टी के डिसीजन के साथ खड़ी होती।
लेकिन हाँ, लेकिन नहीं, एक एक ओवर नहीं, ओवरऑल सिनेरियो में अगर देखें,
पार्टी के डिसीजन के साथ खड़ा होना, कल को कोई मेरे से कहने लगे कि जाइए आप चुनाव लड़िए मोदी के सामने तो मैं लड़ूँगा, तो ये ये पार्टी का डिसीजन अगर मेरे पक्ष में है, पार्टी मुझे कुछ कहती है करने के लिए, पार्टी से बड़ा कोई व्यक्ति नहीं होता है।
ओवर नहीं, ओवरऑल सिनेरियो ओवरऑल सिनेरियो में देखने की जरूरत है।
आप किसी भी पार्टी में रहिए, पार्टी से बड़ा कोई व्यक्ति नहीं है। कितना ही बड़ा नेता हो, पार्टी से बड़ा नहीं है। पार्टी अपने सिद्धांतों पर चलती है, अपने कार्यक्रमों में चलती है। यह बात ठीक है कि व्यक्ति जो होता है वो उन कार्यक्रमों और सिद्धांतों को चलाने का कार्य करता है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति ये सोचने लगे कि मैं पार्टी से बड़ा हो गया हूं तो निश्चित रूप से वो भूल पे है। तो इसलिए कल को पार्टी अगर आप मुझे आदेश दे राजनीतिक कार्यकर्ता Congress पार्टी की आपको वहां जाके चुनाव लड़ना है, तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं चुनाव लड़ू जाकर के।
नहीं, पार्टियों के बारे में आप कह सकते हैं, जैसे उमा भारती का पिछला जो चला था किस तरीके से उन्होंने BJP में बीजे BJP में छोड़ के गई थी।
और उमा भारती किस तरह से भारतीय जनता पार्टी छोड़ती रही, आती रही, जाती रही, वो भी तो वो सबको पता है।
नहीं, ये बिल्कुल सही है कि इसमें Congress में भी कई नेता ऐसे हुए हैं जो कि आते जाते रहे हैं, इस तरीके की बहुत सारी
जी चलिए हमारे साथ
नहीं, लेकिन, लेकिन यहाँ जो आप कह रहे हैं Congress और भारतीय जनता पार्टी की तुलना कर रहे हैं, मैं इसमें एक सब एक चीज जोड़ दूं।
स्थितियां हुई हैं।
जिन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी की स्थापना की, जिन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को बनाया, आडवाणी जी से लेकर के, मुरली मनोहर जोशी जी से लेकर के, सुषमा स्वराज जी से लेकर के, आपके उमा भारती से लेकर के, कल्याण सिंह जी से लेकर के, गोविंदाचार्य जी से लेकर के, कहां ये लोग बात हाशिए पे है या नहीं ये सब लोग बात? तो ये जो दिक्कत है भारतीय जनता पार्टी की, Bharatiya Janata party use and throw करती है अपने नेताओं को।
नहीं तो नहीं तो हम एक चीज और ऐड करते हैं, हमको लगता है कि उमा भारती से बेहतर कैंडिडेट अजय अग्रवाल जी हैं, एक तो लोकल भी हैं और उनको वहाँ की समझ भी ज़्यादा। अब ये नहीं होता कि अगर उमा भारती आती तो कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रांग कैंडिडेट थी, क्योंकि उमा भारती भी पहले जो है उनका, हाँ वो उनका थोड़ा विवाद, कई एक सारा विवादास्पद बयान टाइम टू टाइम देते भी रही है, तो इसलिए आप ये नहीं बोल सकते कि उमा भारती अगर आती तो बहुत ज़्यादा मजबूत मुकाबला होता।
ये तो भारतीय जनता पार्टी को देखना था किसको लड़ाना है।
हमको लग रहा है कि अजय अग्रवाल भी कहीं उमा भारती से ज़्यादा अच्छा वो दे सकते हैं, टक्कर ज्यादा उमा भारती से ज्यादा अच्छा दे सकते हो अजय
अजय अग्रवाल, हाँ, अजय अग्रवाल भी टक्कर दे रहे हैं, बहुत जबरदस्त टक्कर दे रहे हैं। टक्कर नहीं, टक्कर वो
नहीं ओम जी, इसमें
अग्रवाल, मैं ये बता रहा हूँ।
चलिए हमारे
दे रहे हैं।
एक चीज और कहूंगा।
साथ भाजपा की तरफ से ही चंद्रशेखर राय जी जुड़ गए हैं। चंद्रशेखर राय जी, स्वागत आपका। और आपसे आप ही हमें ये बताएं, सोनिया Gandhi के खिलाफ आपने अजय अजय अग्रवाल को मैदान में उतारा है, क्या कांटे की टक्कर सोनिया Gandhi को दे पाएंगे अजय अग्रवाल?
मैं चूंकि बहुत लेट जुड़ा आपके इस डिबेट में, मैं अपने बड़े भाई का मैं बयान सुन रहा था जो Congress से हैं।
जी।
एक तो कभी-कभी दुख होता है Congress को देख करके कि Congress के पास अब मुद्दे क्या रह गए हैं। मोदी, अजय अग्रवाल, मेरा घर, तुम्हारे घर में क्या हो रहा है, इन्हीं चीज़ों को देखने के लिए रह गई है Congress, या उनके पास अपने भी कुछ मुद्दे रह गए हैं। जहां तक आपने अजय अग्रवाल की बात करी है, अजय अग्रवाल पार्टी के कैंडिडेट हैं, भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट हैं।
जी
हर जगह मोदी तो नहीं लड़ सकते। जो पार्टी तय करती है अपने समीकरण के हिसाब से, उस समीकरण के हिसाब से अजय अग्रवाल हमको लगता है कि वहां ज्यादा फिट है। अब ये आप थोड़ा तय करेंगे हमारी पार्टी में किसको टिकट देना किसको टिकट नहीं देना है, कौन लड़ेगा कौन नहीं लड़ेगा।
जी
आपने अपने बहुत सारी जगह पर आपने अपने लोग लड़ाए हैं, वो आपकी अपनी मर्जी है। आपने समीकरण देखे होंगे, Congress पार्टी किस तरह से समीकरण देखती है उसमें कोई विवाद नहीं है, उसमें कोई हम लोग को बात नहीं कहते। ऐसी स्थिति में हम किसको लड़ा रहे हैं नहीं लड़ा रहे हैं, हमने क्या समीकरण बिठाया है, वो हमारा मुद्दा है, उसमें भारतीय जनता पार्टी इसको जवाब देगी।
नहीं ऐसा मैंने मैंने व्यक्तियों पर बहस केंद्रित नहीं की।
नहीं, मैंने आपकी बात सुनी, आपने कहा, आपने कहा उमा जी के बारे में कि कभी घोड़े की सवारी नहीं करी होगी।
बहस जो है, देखिए सुनिए, मैं कंप्लीट करूं। बहस जो है निश्चित रूप से चैनल की तरफ से है, चैनल की तरफ से बहस है व्यक्तियों के ऊपर, व्यक्ति की तरफ।
मैं आपसे ये पूछना, मैं ये पूछना चाहता हूं, क्या सोनिया Gandhi ने घोड़े की सवारी करी है क्या?
किसने भाई भाई जिस तरह से जिस तरह से वो बोलती हैं, जो उनके बयानों की वजह से भारतीय जनता पार्टी उनको बाहर निकाल चुके कई बार।
और क्या घोड़े की सवारी करना ही राजनीति में ऊपर होता है? देखिए आप, ये गलत बात है, ये गलत बात है। अगर उमा भारती जी ने चुनाव लड़के, चुनाव लड़के मध्य प्रदेश में,
उनके बयानों की वजह से, उनके इतने हाश बयानों की वजह से, इतने गैर जिम्मेदाराना बयानों की वजह से उनको बाहर निकाल चुके पार्टी।
कल्याण सिंह के साथ आपने क्या किया?
भारतीय फिर आप मेरी बात नहीं बता आप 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 नहीं तय करेंगे भारतीय जनता पार्टी में क्या हो रहा है।
अडवाणी के साथ आप क्या कर रहे हैं? ये आप आप जानते हैं बेहतर। क्यों नहीं तय करेंगे? ये लोग बताएँगे उसे आप लोग क्या कर रहे हैं?
आप अपनी आप अपनी पार्टी की बात करिए कि आपका कैंडिडेट क्यों भाग रहे हैं।
ये तो बताएँगे ना। जिन जिन अडवाणी ने भारतीय जनता पार्टी को दो सीट से एक सौ चौरासी सीट पे लेके आए, उनके साथ आप क्या ट्रीटमेंट कर रहे हैं?
जी, चलिए
अरे भाई, आपको तकलीफ़ आपको तकलीफ़ हमारी
आज आप उनको विषम पिता में बना बता रहे हैं।
चलिए हम
पार्टी के अंदर हो रहे
ये तो आपकी नीति है ना।
हम ये
तकलीफों से है, आप अपनी
आपकी नीति है
बात कर रहे हैं।
पार्टी की बात करिए।
यूज एंड मैंने ठीक कहा कि आपकी नीति यूज एंड थ्रो की है।
मैं बड़ा मैं
चलिए हम मुख्य सीटों की
आपकी नीति इस्तेमाल करिए, फेंक दीजिए।
मैं बड़ा इस बात से बड़ा खुशी हो रही
बात कर रहे हैं।
इस्तेमाल
है कि आपको
हम मुख्य सीटों
करिए, फेंक दीजिए।
हमारी पार्टी की चिंता हो रही
की बात कर रहे हैं।
एक एक मिनट
है।
हमें कोई चिंता नहीं है।
अनीता जी थोड़ा सा एक एक राजीव जी थोड़ा सा एक मिनट।
आप आप कुछ भी करिए।
देखिए ये आरोप तो Congress पे भी लगता है कि नरेंद्र मोदी के Against जो स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट नहीं दिए बनारस से।
हम तो नहीं कह रहे इस बात के लिए, हम नहीं कह रहे हैं इस बात के लिए।
नहीं नहीं अगर हम भी अगर वही बता रहे हैं कि अगर वहाँ से भी गुंजाइश
आपने अजय राय को
नहीं, ऐसा डॉक्टर साहब,
नहीं है वो
वहाँ खड़ा किया, आप अपनी सोच के हिसाब से खड़ा किया।
आपको लगता है ये आपकी सोच हो सकती है, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी के Against
आप आप हमारी पार्टी में
हाँ
राय
बने हुए कैंडिडेट की चिंता
नहीं नहीं
साहब निश्चित रूप से बहुत
कर रहे हैं,
वही वही हम
बेहतर कैंडिडेट
आप उमा
बता रहे हैं।
हैं, अजय राय।
भारती से किसी की मुकाबला कर रहे हैं, आप कैसी बातें कर रहे हैं? ये लोकतांत्रिक पार्टी है, अगर कोई किसी मुद्दे पे छोड़ के जा रहा है तो जा रहा है, किसी मुद्दे पे आ रहा है तो आ रहा है, आप लोग तय करेंगे क्या?
निकाले गए, छोड़ना और निकालने में अंतर है। उमा भारती भी निकाली गई, कल्याण सिंह भी निकाले गए, गोविंदाचार्य भी निकाले गए।
गलत बात गलत बात कर रहे हैं, गलत बात कर रहे हैं आप, गलत
या प्रेस के लोग बैठे बता सकते हैं आपको, मैं
चलिए दावा हर कोई अपनी
बात।
गलत बात नहीं कह रहा हूं।
तरफ़ से पेश कर रहा है जीत का।
उनको निकाला गया बाकायदा, बाहर का रास्ता दिखाया गया बार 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 उन्हें लेते हैं, आप निकाल देते हैं।
हर कोई अपनी तरफ़ से दावा इस बात का, इस बात का कर रहा है कि जीत उन्हीं की झोली में होगी, लेकिन ये जनता जनार्दन ही तय करेगी कि जीत किसकी झोली में जाएगी। तो आज सातवें चरण का चुनाव, नौ राज्यों की नवासी सीटों पर सुबह से वोटिंग की जा रही है। देखना ये होगा कि इस बार का वोटिंग प्रतिशत कितना बढ़ेगा। बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का इस चर्चा में सम्मिलित होने के लिए। मेरे साथ इतना ही, दीजिए इजाजत। जय हिंद।
जिंदगी में बदलाव ला करके रहेंगे। Congress पार्टी एक सोच है।